नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ आरजे Uma Prabhakaran. Vishva Neeti में आज का विषय है भारत को गोद ले लेना चाहिए श्रीलंका को, जिसे लिखा है प्रसिद्ध पत्रकार एवं लेखक Dr Vedpratap Vaidik ने। श्रीलंका में वह हो रहा है जो हमारे दक्षिण एशिया के किसी भी राष्ट्र में आज तक कभी नहीं हुआ। जनता के डर के मारे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को भाग कर कहीं छिप जाना पड़े, ऐसा इस भारतीय उपमहाद्वीप के किसी देश में कभी हुआ है क्या? हमारे कई पड़ोसी देशों में फौजी तख्त पलट, अंदरूनी बगावत और संवैधानिक संकट के कारण सत्ता परिवर्तन हुए हैं, लेकिन श्रीलंका में हजारों लोग राष्ट्रपति भवन में घुस गए और प्रधानमंत्री के निजी निवास को उन्होंने आग के हवाले कर दिया। राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्ष और प्रधानमंत्री रनिल विक्रमसिंघे को अपने इस्तीफा की घोषणा करनी पड़ी। श्रीलंका की जनता तो जनता, फौज और पुलिस ने भी इनका साथ छोड़ दिया। दोनों ने न तो प्रधानमंत्री के जलते हुए घर को बचाने के लिए गोलियां चलाई और न राष्ट्रपति के जूते और चड्डियां हवा में उछालने वालों पर लाठियां बरसाई। ये हजारों लोग राजधानी कोलंबो और उसके बाहर से भी आकर जुटे हुए थे। जब श्रीलंका में पेट्रोल का अभाव है और निजी वाहन नहीं चल पा रहे हैं तो ये लोग आए कैसे? ये लोग दर्जनों मील पैदल चलकर राष्ट्रपति भवन पहुंचे हैं। उनके गुस्से का अंदाज सत्ताधारियों को पहले ही हो चुका था। पिछले तीन महीने से श्रीलंका अपूर्व संकट में फंसा हुआ है। महंगाई और बेरोजगारी आसमान छू रही थी। सिर्फ सवा दो करोड़ लोगों का यह देश अरबों खरबों डॉलर के कर्जों में डूब रहा है। पचहत्तर प्रतिशत लोगों को रोजमर्रा का खाना भी पूरा नसीब नहीं हो पा रहा है। जो भाग सकते थे वे नावों में बैठकर भाग निकले। जो नेता यानी महिंद राजपक्ष श्रीलंका का महानायक बन चुका था, इसलिए कि उसे तमिल आतंकवाद को नष्ट करने का श्रेय था, उसे प्रधानमंत्री के पद से 9 मई को इस्तीफा देना पड़ा और अब उसके भाई गोटाबाया ने अपना इस्तीफा 13 जुलाई को देने की घोषणा की है। इस सरकार में राजपक्ष परिवार के पांच सदस्य उच्च पदों पर रहकर पारिवारिक तानाशाही चला रहे थे। ऐसे पारिवारिक तानाशाही किसी भी लोकतांत्रिक देश में सुनने में नहीं आई है। उन्होंने बिना किसी व्यापक विचार विमर्श किए ही कई अत्यंत गंभीर आर्थिक और राजनीतिक फैसले कर डाले। विरोधियों की चेतावनियों पर कोई कान नहीं दिए। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं की चेतावनियों को भी उन्होंने दरी के नीचे सरका दी।
उन्होंने प्रधानमंत्री बदला और कई मंत्री भी बदल दिए, लेकिन यह बदलाव भी किसी काम नहीं आया। अब सर्वदलीय सरकार यदि बन भी गई तो क्या कर लेगी? इस समय श्रीलंका को जबरदस्त आर्थिक टेके की जरूरत है। भारत चाहे तो संकट की इस घड़ी में कुछ समय के लिए वह अपने पड़ोसी देश को गोद ले सकता है। यह देश भारत के किसी छोटे से प्रांत के बराबर है। श्रीलंका की बौद्ध और तमिल जनता भारत के इस एहसान को सदियों तक याद रखेगी। अब अनुमति दीजिए Uma Prabhakaran को, फिर मिलती हूँ आपसे। तब तक करते रहें काम और सुनते रहें Radio Hindustan. दोस्तों, जाते जाते इतना अवश्य कहूंगी कि पानी बचाएं और पानी बचाना सिखाएं, पेड़ लगाएं और पेड़ लगाना भी सिखाएं।